आलिया भट नहीं हाली में करन जोहर के शो कॉफी विद करन सीजन एट में शिर्केत की थी शो में आलिया अपनी नरंद करीना कपूर के साथ पहुची थी शो में आलिया ने अपनी परसनल और प्रोफेशनल लाइफ के बारे में बात की शो में आलिया ने अपनी शादी शुदा लाइफ के वारे में भी जिक्र किया, लंबे समय से रनबीर और आलिया की खराब रिश्टे को लेकर खब दे आ रही थी और अपके निन खबरों पर आलिया ने विराम लगा दिया है और अपना साइलेंस ब्रेक किया है करन जुगा ने रैपिड फा infinite round में आलिया से कहा कि वे अपने बारे में सबसे बड़ी गलत फैमि के बारे में बताएं इसकी जवाब में आलिया ने कहा ये internet का यूग है किस दन मीरी fat surgery होती है तो किस दन से इसकिन वाइडनिंग करवाती है आलिया ने आगी कहा किस दन मेरी शादी शुदर सिंदगी में दिक्कत है गलत फैमियों पर में ध्यान नहीं देती हूँ आलिया ने अपनी बातों से साफ कर दिया है कि उनके और रनवीर का रिष्टा अच्छा चल रहा है और उनकी शादी में कोई खटपट नहीं है शो में आलिया ने रनवीर को इंटरेंट पर टॉक्सिक हस्वन कहने पर भी रियाक्ट किया है मेरे बूरने का तरीका बहुत कैंड़ है इसलिए जब मैं अपनी लाइफ में किसी भी चीज़ के बारे में बात कर रही होती हूँ क्योंकि जिससर्ब से आलिया भट ने अपने आपको वहां पर प्रूफ किया और अपनी बात रखी एवन दो रनवीर की भी बात करी है क्योंकि रनवीर जादता सोचली आक्टिव नहीं रहते हैं और इंटरेक्शन से भी बसते हुए नज़र आते हैं ऐसे में कहरा गलत नहीं होगा कि वाकि आलिया भट बखो भी अपने और अपने बलव्ध हजबन का स्टाइन लेती हैं ट्रेनिंग बॉल विड अपडेट से बने रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें